हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे यूरिक एसिड के रामबाण इलाज के बारे में। जी हाँ, अगर आपको भी यूरिक एसिड बढ़ने की समस्या है तो आज हम आपको यूरिक एसिड को कम करने के लिए 100% कारगर पाँच ऐसे फ़ूड आइटम्स के बारे में बताएंगे कि जिन्हें आप अगर रेगुलर डाइट में शामिल करेंगे तो निश्चित रूप से आपको फ़ायदा होगा। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि यूरिक एसिड का बढ़ना आज के समय की एक बड़ी समस्या है और अगर आपको भी हाथों पैरों में दर्द रहता है, जोड़ों में चुभन होती है या फिर जोड़ों में किसी भी तरह की सूजन आती है तो आपको भी अपना यूरिक एसिड टेस्ट कराना चाहिए, कहीं आपका यूरिक एसिड बढ़ ना गया हो। तो आज के वीडियो में हम आपको यही जानकारी देने वाले हैं कि अगर आपका यूरिक एसिड बढ़ गया है तो आप ऐसे कौन से फ़ूड आइटम्स खाएं जिससे आप अपने बढ़े हुए यूरिक एसिड को कंट्रोल में ला सकें। तो इसमें सबसे पहला फ़ूड आइटम है नींबू। और मैं आपको बताऊं कि नींबू यूरिक एसिड के स्तर को संतुलित करने के लिए एक बेहद कारगर फ़ूड आइटम है, क्योंकि ये शरीर को क्षारीय बनाता है यानी एल्कलाइन बनाता है। और आप अगर एक गिलास पानी में एक नींबू निचोड़ करके बार-बार पीते हैं दिन में दो से तीन बार, तो ये पूरी तरह से सुरक्षित है, आपको नुकसान नहीं देगा और आपके यूरिक एसिड बढ़ने की समस्या को भी कम करेगा। फिर दूसरा फ़ूड आइटम है बेकिंग सोडा। और मैं आपको बताऊं कि बेकिंग सोडा यूरिक एसिड के क्रिस्टल को तोड़ने और फिर उन्हें खून में घोलने में सहायक है। यानी अगर आप बेकिंग सोडे का इस्तेमाल करते हैं रेगुलर तो इससे आपका यूरिक एसिड तेज़ गति से नॉर्मल आने लगता है, कम होने लगता है। बस आपको करना क्या है कि एक गिलास साधारण तापमान वाले यानी नॉर्मल पानी में, ना ज़्यादा गर्म हो ना ज़्यादा ठंडा, उसमें आधा चम्मच बेकिंग सोडा मिला करके रोज़ाना पी जाइए। ये आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होगा। इसकी खास बात यह है कि इसे दिन में किसी भी समय पिया जा सकता है, लेकिन पीजिएगा एक ही बार। फिर बात करें अगले आइटम की, तो ये है सेब का सिरका। और मैं आपको बताऊं कि सेब का सिरका खून को डिटॉक्सीफाई करने में मदद करता है और इसमें मौजूद मैलिक एसिड शरीर से यूरिक एसिड को निकालने में कारगर है। ऐसे में हाई यूरिक एसिड के मरीजों को एक गिलास पानी में एक चम्मच सेब का सिरका मिला करके रोज़ाना पीना चाहिए, लेकिन रात को खाना खाने से आधा घंटा पहले पियेंगे तो ये सबसे ज़्यादा काम करेगा। फिर एक और फ़ूड आइटम है और वो है अजवाइन। मैं आपको बताऊं कि अजवाइन में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो बढ़े हुए यूरिक एसिड को कंट्रोल में रखता है। आपको करना क्या है कि रोज़ाना एक गिलास खाली पेट अजवाइन का पानी पीजिए, ये आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद है और आपको दूसरे स्वास्थ्य लाभ भी देगा। आप समझिए कि अजवाइन का पानी कैसे तैयार करना है, तो इसके लिए एक चम्मच अजवाइन को रात भर पानी में भिगो करके रख दीजिए और सुबह इस पानी को छान करके पी जाइए, ये बेहद फ़ायदेमंद है। तो आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you very much.